दोस्तों भारत की सभी घरों में और असोई में नारिल का बहुत यूज होता है मुस्तियम सभी खाने में नारिल यूज करते हैं पुजा में भी रखते हैं लेकिन सबसे बड़ी समस्य आती है कि इसको शेल में सें कैसे निकाले तो आज मैं आपको एक ट्रेक बताने वाली हूं जिससे आप नारिल को बहुत ईजीले शेल्वे से बहार निकाल सकते हैं और इसके पानी को भी अच्छे से यूज कर सकते हैं तो यहां मैंने एक पानी वाला नारिल लिया है अच्छा पानी है अच्छा है अब तो सबसे पहले तो हम इसकी जड़े निकाल लेनी है और इसको को साफ कर लेंगे किसी भी शाप चीज से नाइफ से आप इसकी सारी जड़ों को निकाल लेजे इस तरह से और साफ कर लिए नारिल को मैंने अच्छे से छील कर साफ कर लिया है आप इसे दो घंटे के लिए फ्रीजर में दख देंगे और इस नारिल का यह जो रेशा बचा है इसको आप बिल्कुल भी मत फिक एगा यह बहुत काम की चीज है आप इसे पौधे लगाने में भी यूज कर सकते हैं या इस इसे हम कोकूपीट बना सकते हैं पौधो के लिए और कोकूपीट का वीडियो मैं आपको आगे जरूर दूंगी दो घंटे हो गए हैं और मैंने नारियल को फ्रीजर से निकाल लिया है आप इसका सबसे पहले हम पानी निकालेंगे यह नारियल में तीन आइस बनी होती है त तो इस वाली यह मुझी थोड़ी सॉफ दिख रही है तो यहाँ पर हम स्कूड्राइवर से थोड़ा सा इसको घोल करेंगे यह पानी सिहत के लिए बहुत अच्छा होता है और इसे फेस पैक में भी यूज कर सकते हैं सारा पानी निकल गया है और इस पानी को च्छान की यूज कीजिएगा सारा पानी निकलाया है चलिए अब इसको तोड़ते हैं अब इसको तोड़ने के लिए हमें चाहिए कोई भ हिट करेंगे कई बार प्राइब नारिल थोड़ा से क्रैक होना शुरू हो गया है और देखे थोड़ा थोड़ा हटना शुरू हुआ है अब हलके हाथ से इसको थोड़ा थोड़ा इसी तरह से हिट करते जाएए और पूरा नारियल निकल आएगा देखे कितनी आसानी से मारा नारियल शैल में से निकल रहा है पूरा का पूरा साबुत परस हलका सब रह गया है देखे कितना भड़िया हमारा नारियल निकल कर आया है पूरा साबुत है और आप इसे चाहें पूजा में यूज किजिए या आप किसी डिश को बनाने में यह मिठाई बनाने में तहिंप भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं और यह ट्रिक बहुत ही आसाली से शेल में से नाजिल को निकाल सकती है अगर आपको मेरा ये वीडियो ज़रा भी यूसफुल लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा अब मैं आप से मिलूंगी अपनी नए ट्रिक्स और ट्रिप्स क आ करेए